बिस्मिल्ला रह्मान रहीम फस्तिय बाइलोजी में बेटा हम चैप्टर नमबर वन इंट्रोड़क्शन टू बाइलोजी डिसकस कर रहे हैं जिसका लास्ट टॉपिक हमने लास्ट लेक्चर के अंदर स्टार्ट किया था जो था एप्लिकेशन ऑफ टी नॉलिज ऑफ बाइलोजी यानि के सर्फसिस टू मैनकाइड कि जो बाइलोजी का नॉलिज हमने पढ़ा ब्रांचिस पढ़ी लाइफ की प्रॉप्टिस पढ़ी लेवल्स ऑफ और अगनाजेशन पढ़े बाइलोजी कल मैथड पढ़ा फालिटिक लिनिएज पढ़ा लाइफ इन प्लेस एंड लाइफ इन टाइम पढ़ी इस सारा कुछ का मकसद क्या है बाइलोजी के नॉलिज का बैनिफिट क्या है बाइलोजी के नॉलिज की अप्लिकेशन क्या है बाइलोजी के नॉलिज के फवाइद क्या है यूजिस क्या है बैनिफिट्स क्या है हम उससे क्या कुछ हासिल कर सकते है इनसानियत कौन कौन सी खिदमात ले सकती है यह हमने डिसकस करना स्टार्ट किया था और हमने पढ़ा था कि हम four fields डिसकस करेंगे food production and preservation जो हमने last day डिसकस किया diseases control जो हमारा आज का topic है इसके बार फिर cloning and conservation of environment आजएगा तो आज हम बेटा second point डिसकस करेंगे जो है diseases control बालो जी ने diseases control करने के लिए इनसानियत की बहुत ज़्यादा help की है और इस help में बहुत ज़्यादा progress भी की है हम बेटा diseases को control करने के लिए three ways यहाँ पर डिसकस करेंगे preventive measures यानि के इहतियाती तदाबीर vaccination यानि के हिफाजती टीके और therapy या treatment यानि के इलाज करना ये तीन ways हम बेटा डिसकस करेंगे बालो जी ने निसानियत की बहुत ज़्यादा खिदमत की बहुत ज़्यादा help की और fantastic progress इनसान ने हासल की diseases control करने के लिए बहुत सथा तरकी की इनसान ने diseases control करने में पास्ट के अंदर जो मौत की शरह थी जो mortality rate था वो आज की निस्पत बहुत ज़्यादा था आज बहुत सारे serious accidents को बहुत सारी serious diseases को बहुत सारी serious conditions को बचा लिया जाता है बहुत से लोग जो पास्ट में किसी वज़ा से dead हो जाते थे आज उनका treatment possible है आज उनका इलाज जो है वो possible है वो बाइलोजी की सरफसिज की वज़ा से ही है बाइलोजी ने बहुत अच्छे और बहुत effective actions इंसान को दिये जो के हम diseases के खिलाफ इस्तमाल कर सकते हैं जिससे हम treatment कर सकते हैं जिससे हम persons को save रख सकते हैं उनकी precious life को बचा सकते हैं लहादा बेटा हम पहला point डिसकस करेंगे preventive measures यानि के इस्तियाती तदाबीर एक बड़ी simple सी statement बोली जाती है के prevention is better than cure परहेज इलाज से बेहतर है बजाए इसके के इलाज किया जाए इससे बेहतर है के परहेज किया जाए preventive measures उसी तीज का नाम है precautions इफ्तियात करना इफ्तियाती तदाबीर को इफ्तियार करना जैसे जैसे बेटा biology का knowledge advance होता जा रहा है वैसे वैसे हमें information मिलती जा रही है के कोई disease क्यों होती है उसके होने की वज़ा क्या है उसके होने की reason क्या है कोई bacteria reason है कोई virus reason है कोई protozoa reason है कोई non-limic things reason है कोई living things reason है हमारा food problem है हमारा digestive problem है यानि के जैसे जैसे हम research करते हैं जैसे जैसे हम knowledge हासित करते हैं जैसे जैसे हम experiments करते हैं तो हमें इस सीज की information मिल जाती है कि disease क्यों होती है disease किस وجہ से होती है वो किस वज़ा से स्प्रेड होती है हम यहां पर कुछ एक्जेंपल्स पढ़ेंगे जैसा के बेटा AIDS है Required Immuno Deficiency Syndrome एक बहुत कॉमन डिजीज है जिसमें इनसान का Immune System जाने के बिमारियों से लड़ने का सिस्टम फेल हो जाता है यह एक वाइरस की वज़ा से होती है जिसका नाम है HIV Human Immuno Deficiency Virus HIV बहुत कॉमन वाइरस है बहुत कॉमन डिजीज है अब जब साइंटिस्ट ने रिसर्च की शुरु शुरु में इसके सिंटम्स मिले 1980s के बाद तब नहीं पता था यह क्यों होती है लेकिन आज रिसर्च के बाद इस बाद का पता है कि यह वाइरस की वज़ा से होती है और वाइरस कहां से आता है फ्री सेक्शुल कॉंटेक्ट्स के जरीए यानि के मॉरल वैल्यूस को डाउन करने से अगर एक परसन में HIV है उसका बलड ट्रांसफर करने से उसकी यूज़ सिरिंज इस्तमाल करने से या उसके यूज़ सर्जीकल इंस्टूमेंट्स या यह जो डेंटिस्ट के इंस्टूमेंट्स हैं या जो बार्बर्स हैं नाई हैं इनके instruments अगर यूस कर लिये जाएं without washing without sterilization तो उससे HIV virus transfer होने के बहुत ज़्यदा chances होते हैं तो आज हमें पता है कि ये किस वज़ा से होती है अगर पता होने के बावजूद भी हम care नहीं करते तो it means कि फिर हम default हैं लहादा हमें strict measures लेने चाहिएं ताके हम अपने आपको बचा सकें क्योंके AIDS एक ऐसी बिमारी है जिसका कोई treatment नहीं है जिसकी कोई vaccination नहीं है सिर्फ हम हिफाज़त करके बच सकते हैं इसके बाद बेटा दूसरी example है hepatitis की जो के inflammation of liver जानी के जिगर की problem का नाम है हेपा जिगर को कहा जाता है एंटाइटस मीन inflammation सोजिश तो liver की जो problem है जो liver की सोजिश है जो liver की disease है hepatitis वो hepatitis virus की वज़ा से होती है जिसे H virus यानि के hepatitis virus कहा जाता है इसकी बहुत सरी types हैं HAV, HBV, HCV, HDV ये उनकी discovery के लिहाज से नाम है hepatitis A virus, hepatitis B virus, hepatitis C virus इसकी बहुत सरी types हैं लेकिन इसके बारे में भी आज हमारे पास knowledge है तो ये कैसे transfer होता है अगर एक शखस को hepatitis है उसका blood transfer कर दिया अगर उसकी used contaminated यानि के wrong string use कर ली अगर उसके used surgical instruments यूज कर ली है मदर अगर अगर अपने बेबिस को breast feeding करवाती है milk जो है वो ट्रांसफर होने से या मदर की body से जो है वो genetically ये disease ट्रांसफर हो सकती है तो ये वेटा हमें उन reasons का पता है कि hepatitis किस virus के दरीए और किस तरह से spread होती है लेहाजा अगर हम strict actions नहीं लेते तो इसका मतलब हम default है हमें उसे बचना चाहिए हमें precautions यानि कि इहत्यात करनी चाहिए क्योंकि hepatitis की बहुत सरी टाइबस ऐसी है जिन की medicines नहीं है और hepatitis की बहुत सरी टाइबस ऐसी है जिन कि vaccine भी नहीं है लہाजा अगर vaccine भी अवेलेबल नहीं है अगर उसकी मेडिसन भी अवेलेबल नहीं है बहुत सरी टाइपस की, कुछ टाइपस की मेडिसन हैं, वो क्यूरेबल हैं, तो फिर हमें इहत्याद करनी चाहिए, ताके हम इसके साथ जो है वो फाइट कर सकें, इससे अपने आपको बचा सकें एक recent example बेटा लेते हैं, COVID-19 की, COVID-19 जो करोना वाइरस डिजीज, 2019 में स्टार्ट हुई, इसका कास करोना वाइरस है, जिसकी अभी इतनी ज़्यदा structure जो है, वो डिसकस नहीं की गई, इतनी ज़्यदा डिटेल सामें नहीं आई, इसकी बहुत सरी टाइपस है करोना वाइरस की, तो COVID-19 जो डिजीज, करोना वाइरस की वज़ा से होती है, अब हमें पता है, कि अगर हम मास्क या गलव्स यूज़ करेंगे, सैनिटाइजर्स यूज़ करेंगे, डिस्टेंस पे रहेंगे, तो ये वाइरस हम तक शिफ्ट नहीं होगा, हम तक ट्रांसफर नहीं होगा, लह लेकिन इसकी कोई वैक्सीन या कोई ट्रीटमेंट अभी तक अवेलेबल नहीं है, लहाज़ा जो है, वो COVID-19 जो है, उससे बचने के लिए सिर्फ प्रीकॉशन्स हैं, जो हम इस्तमाल करके अपने आपको सेव रख सकते हैं, नेक्स बेटा, डिजीज़ कंट्रोल का, जो सेक वैक्सीनेशन या इम्यूनेशन जो है, ये बिमारी होने से पहले हिफाज़ती तोर पर मैडिसन्स खा लेना, हिफाज़ती तोर पर केमिकल्स अपनी बाड़ी में ले जाना, ताके फूचर के इंफेक्शन्स से बचा जा सके, और उस मैडिसन का नाम वैक्सीन है, तो वैक् है कि वो फ्यूचर में होने वाले इंफेक्शन से पहले से तियार हो रहा है लहागा अपनी बॉड़ी में इम्यूनिटी प्रोड्यूस करने के लिए बॉड़ी के अंदर डेड या वीक पैथोजन्स का ले जाना ताके वो फ्यूचर के लिए हमारी बॉड़ी को लड़ने के क किये हैं तो उसमें पॉलियो के ही डेड या वीक जम्स होंगे बड़ी अजीब बात है कि उसी के जम्स बॉड़ी में लजा रहे हैं और उसी से हम अम्यून हो रहे हैं उसका फाइदा यह होता है कि जब बॉड़ी में डेड या वीक जम्स जाते हैं तो हमारी बॉड़ी में anti-bodies बनना शुरू हो जाती है जो के future में आने वाले actual jumps से fight कर सकते हैं जो के future में आने वाले actual viruses से fight कर सकते हैं इस process का नाम shots भी है तो लहाजा body में immunity produce करना vaccination है immunization है या shots है जैसा के polio, measles यानि के खसरा, mumps, कन पेड़े, वांपिंग काफ, काली खांसी, टेटनस इन सारों के खिलाफ, दुनिया में vaccines available हैं जो के हम use कर सकते हैं vaccination का process बेटा एक Italian scientist ने 1795-1996 में discover किया जिसका नाम Edward Jenner था उसने cow पर सबसे पहला experiment किया और एक milk made एक ऐसी औरत जो के गाए का दूद निकालती थी, उसके हाथ से cow पॉक्स के जम्ज लिए जो के cow पॉक्स को होने वाली पॉक्स यानि के च्छालों की बिमारी थी उसके जम्ज लिए उन जम्ज को कुछ दिनों तक पड़ा रहने दिया, और फिर उनको एक eight years old boy जिसका नाम James Fips था उसकी बॉड़ी में ट्रांसफर कर दिया अब जो James Fips की बॉड़ी में वो जम्ज गए तो James Fips को कोई डिजीज ना हुई क्योंके वो जम्ज वीक हो चुके थे लेकिन जब फ्यूचर में उसने cow पॉक्स के actual यानि के सही वाले active जम्ज बॉड़ी में एंटर किये तब भी कोई डिजीज ना हुई स्मॉल पॉक्स के जम्ज एंटर किये तब भी कोई डिजीज ना हुई चिकन पॉक्स के जम्ज एंटर किये तब भी कोई डिजीज ना हुई तो उससे ये प्रूफ हुआ कि जो बाडी में वीड जम्स गए थे उसने बाडी में जाकर एंटी बाडी पैदा कर दी लहाजा जब फ्यूचर में एक्चुल जम्स आए काउपॉक्स के, स्माल पाउख्स के, चिकन पाउख्स के तो वो इफेक्ट ना कर सके वो रोल प्ले ना कर सके वो डिजीज कार्ज ना कर सके डिस इस वेक्सिनेशन के बाड़ी में एंटी बाड़ी स्टाइम से पहले प्रोड्यूस कर दी जाएं ताके फ्यूचर के इंफेक्शन से बचा जा सके तो वेका लेटल लेंग्विज में काउ को कहते हैं तो सबसे पहला एक्सपेरिमेंट काउं पर था इसलिए इस प्रोसेस का नाम एड़वर्ड जैनर ने वेक्सिनेशन रख दिया उसने 23 पीपल्स को सकसेस्फुल वेक्सिनेट किया और उसके बाद से दुनिया में वेक्सिनेशन का प्रोसेस जो है वो स्कार्ट हो गया वेक्सिनेशन कार्ड स्कूल में अड़विशन लेने के लिए जरूरी है हमारी कांटरी में फ्री ओफ कॉस्ट वेक्सिनेशन होती है वेक्सिनेशन कार्ड भी बनता है लेकिन अड़विशन प्रोसेस पे उसको जरूरी नहीं समझा जाता उनको कोई इन्फेक्शन हो उनको कोई प्रॉब्लम हो तो फ्यूचर के अंदर जो है वो अपने आपको सेव रख सकें फ्यूचर के अंदर उनकी बॉड़ी में इम्यूनिटी हो फ्यूचर के अंदर उनकी बॉड़ी के अंदर जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है वो सही तर सके उनकी बॉडि जो है वो सही तरीके से डिजीज को ओवर कम कर सके डिजीज को कन्ट्रोल कर सके डवल्यू एच ओ जो जो के वर्ल्ड हेल्प और्गनेज़ेशन है और जूनाइटीड नेशन के साथ मिल कर काम करती है उसने 1980s के बाद ये डिकलेयर कर दिया था कि दुनिया स्मॉल पॉक्स फ्री हो गई है दुनिया से स्मॉल पॉक्स कतम हो गई है वो इस वैक्सिनेशन के प्रॉसस की वज़ा से ही था AIDS की वैक्सिन्स ट्राइल बेसिस पर है कोशिश की जा रही है कि एड्स की वैक्सीन बन सके लेकिन अभी तक नहीं बन सकी ट्राइ की जा रही है इनसानों पर अक्सपेरिमेंट्स किये जा रहे हैं इसी तरह रिजन्टली आप नियूज में सुनते हैं कि COVID-19 की वैक्सिनेशन बनाने के लिए एक्सपरिमेंट्स कॉंटीन्यू हैं और बहुत सारी फार्मसिटिकल कॉंपनीज और बहुत सारी कंट्रीज से कोशिश कर रही हैं कि हम वैक्सिनेशन बना सकें और बहुत ज्यादा प्छेरेपी या टीरीटमेंट अगर खुदाना कास्ता डिजीज हो गई है डिजीज डाइगनोज हो गई है हमें पता चल गया है कि ये फलाण डिजीज है तब उसका इलाज होना चाहिए डिजीज होने के बाद उस डिजीज को खतम करने के लिए जो हम मैडिसंज खाते हैं या different other ways इस्तमाल करते हैं, उसे हम therapy, treatment या cure कहते हैं, कि अब इसका इलाज किया जाए, अब इस disease को खत्म किया जाए, तीन तरीकों से बेटा disease eliminate होती है या उसका इलाज होता है, कीमो थेरपी, रेडियो थेरपी and gene थेरपी, थेरपी कहते हैं, इलाज को, कीमो, chemicals के दरीए, chemicals यानि के medicines, ये सबसे common way है इलाज का, कीमो थेरपी सबसे common way है दुनिया में इलाज का, कोई भी disease होती है तो हम उसकी medicine खाते हैं, injections, syrup, drops, ये सारी medicines हैं, ये हम use करते हैं, जैसा के antibiotics, bacteria के खिलाफ खाते हैं, antiviral viruses के खिलाफ खाते हैं, लेकिन इन medicines को खाने का नुक्सान ये होता है, कि उन जम्स के अंदर resistance आ जाती है, उन pathogen's के अंदर medicine से fight करने की ability आ जाती है, और future के अंदर उन medicines का effect खत्म हो जाता है, और pharmaceutical companies को research करके नई medicines बनानी पड़ती है, तो लेहादा ये most common way है दुन्या में इलाज का के केमिकल्स यानि के medicine इस्तमाल की जाती है, लेकिन उसका कुछ side effect है कर resistance पैदा हो जाती है, फिर बेटा एक नया इलाज डिस्कवर किया गया, रेडियो थेरपी, use of radiation, alpha, beta, gamma, neutrons, x-rays, ये different other short waves radiation use की जाती है, खास तौर पर cancer के patients के लिए, जिस्तम के किसी हिस्से में अगर abnormal cells बन जाएं तो हम उसको cancer कहते हैं, तो abnormal cells को खतम करने के लिए उस पर radiation डाली जाती है, और radiation उन cancerous cells को, उन abnormal cells को खतम कर देती हैं, लेकिन chemotherapy और radio therapy का side effect और नुकसान ये होता है, के cancerous cells के साथ साथ normal cells भी effect होते हैं, weakness हो जाती है, hairs growth हुक जाती है, और body जो है, वो side effects फेस करती है, body के normal cells destroy होते हैं, body के normal organs भी destroy हो सकते हैं, लहाज़ा एक modern way of treatment डूट लिया गया, which is gene therapy, genes के जरीए इलाज करना, हमें बेटा इस बात का पता है, के body के सारे characters को gene control करते हैं, body के सारे characters gene के control में हैं, body के सारे characters genetics पर depend करते हैं, body के सारे characters DNA पर depend करते हैं, लहाज़ा कोई disease जब आती है, तो DNA या genes में ही defect आता है, तो disease आती है, लहाज़ा अगर उन defective genes को दूब लिया जाए, और उनको body से निकाल कर, उनकी जगापे normal जीन्स डाल दिये जाएं bone marrow cells के अंदर हड्डी के inside bone marrow transplant कर दिये जाए क्याँकि वहाँ से blood cells बनते हैं वहाँ से genetics PRODUCE होती है तो bone marrow transplant का जो process है यह दुनिया में किसी भी disease के लिए most expensive महंगात्रीन treatment है जो बहुत सारी कंटरीज के पास नहीं है तो बोन मेरो को ट्रांस्प्लांट कर दिया जाता है डिफेक्टिव जीन्स निकाल कर उसी जगा पे हेल्दी जीन्स डाल दिया जाते है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये एक बेसिक ट्रीटमेंट है कि हमने वो जीन्स ही खतम कर दिये शायद मेडिसन्स वो जीन्स ना खतम कर सकती आरजी ट्रीटमेंट होता शायद रेडियेशन्स वो जीन्स ना खतम कर सकती लोगों को कैंसर दुबारा डाइगनोज हो जाता है लेकिन जब जीन्स ही ट्रीट कर दिये जाएं जीन्स ही रिप्लेस कर दिये जाएं तो फिर 100% शोर्टी है कि वो ट्रीटमेंट हो जाएगा अगर बोन मेरो ट्रांस्प्लांट सक्सेस्फुल होता है तो लास्ट पे IDM को रिपीट किया गया है कर बेटा हमने एक डेफिनेशन पढ़ी थी Integrated Disease Management की IDM के Society का रोल Disease को कंट्रोल करने के लिए Useful Methods Disease को कंट्रोल करने की Information लोगों को Awareness देना Society को इलाज के तरीके बताना इलाज के लिए Vaccines डूनना इलाज के लिए Medicine डूनना और तमाम Effective Ways यूज़ करना किसी डिजीज को कंट्रोल करने के लिए किसी डिजीज को Combat करने के लिए उससे Fight करने के लिए That is called as IDM ये एक बहुत successful प्रोग्राम है जिसके जरीए Disease के स्टार्ट से लेकर खतम होने तक Society को Aware करने तक और उसके बारे में Information शेयर करने तक Each and everything इसमें involved होती है ये एक बहुत successful प्रोग्राम है जो diseases को कंट्रोल करने के लिहाद से वो work करता है Thank you